Hi guys, welcome back to my channel दोस्तों कल एक बहुत ही important event है और उस event के साथ-साथ monthly expiry भी है तो जब ये दोनों event एक साथ mix किये जाएंगे तो आपको बहुत बड़ा बूचाल देखने को मिल सकता है उस event का नाम है AGM of Reliance ये हर साल होती है इनकी annual general meeting और ये 44th AGM होगा इसमें आपको बताया जाता है कि company की कैसी performance रही है पिछले साल में और उसके साथ-साथ ये भी बताया जाता है कि company आगे के growth plans के बारे में क्या सोचती है future में क्या करने वाली है ये सारी बातें discuss की जाती है और इसकी शुरुआत होगी कल 2 बजे से तो आप सोच सकते हैं कि market hours में जब इसकी शुरुआत होगी तो आपको काफी बड़ा impact market में देखने को मिल सकता है और मैं market में impact क्यों कह रहा हूँ क्यों कि अगर reliance पे impact पड़ेगा तो market पे भी आपको impact देखेगा और मैं आपको अब दिखाता हूँ कि पिछले 10 सालों में जब जब AGM हुआ है तब तब market में क्या क्या हुआ है यह आप देख सकते हैं कि पिछले 10 AGM वाले दिन reliance में कैसा कैसा movement आया है तो यह आप देख सकते हैं 3.7% की गिरावट 9.72% की बड़ोतरी उससे पहले 2.53% की गिरावट उससे पहले 3.76% की बड़ोतरी उससे पहले आप देख सकते हैं 2.73% की गिरावट तो अगर हम पुराने time को छोड़ दें तो आप देख सकते हैं कि पिछले 5 सालों में तो यहाँ पे पिछले 5 सालों में बहुत बड़ा बड़ा movement आपको देखने को मिला है और ये 9.72% तो कुछ जादा ही है दोस्तों तो जब अगर 9.72% जैसे reliance भागा है अगर ऐसे ही भागता है या फिर ऐसे ही गिरता है तो आप समझ सकते हैं कि market पे भी इसका impact काफी बड़ा पड़ेगा और उसके सासाथ मंधली expiry भी है तो ये चीज भी आपको भूली नहीं है इसलिए आपको थोड़ा सा cautious रहने की ज़रूरत है क्या क्या बाते हो सकती हैं क्या क्या चीज़े हैं जो expect की जा रही है इस AGM में वो है telecom tariff hikes उसके अलावा new product launches with google, facebook and microsoft उसके अलावा potential value unlocking from a proposed energy business stake sale ये कुछ बाते हैं जिनकी expectation रखी जा रही है by brokerage firms लेकिन आपको इससे भी ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल सकती है अब quickly एक delivery percentage पे नज़र डाल लेते हैं आज की delivery percentage है 52% जो की काफी अच्छी खासी है 52% की delivery हुई है आज जो की बहुत ही अच्छी delivery percentage है अब थोड़ा सा इसको चार्ट पे अगर देखें दोस्तो तो reliance को अगर आप चार्ट पे देखेंगे तो आपको दिखेगा कि reliance में ज ताइम से बिलकुल ही शान्त पड़ा है जबकि market कहा 13,000, 14,000, 15,000 सब को पार करते हुए 16,000 पे खड़ी है ये stock बिलकुल भी move नहीं किया है और ऐसा लगता है कि ये जो event आ रहा है जो की इतना बड़ा event है this might just trigger some movement in reliance इसे reliance में कुछ ना कुछ movement trigger हो सकता है अब वो movement हो सकता है उपर की side हो या फिर नीचे की side भी हो सकता है ये तो depend करेगा कि कल AGM में क्या बाते होती है अगर market की expectation से अच्छा होगा तो हो सकता है उपर की side भगे अगर market की expectation से नीचे होगा तो हो सकता है कल आपको गिरावट भी देखने को मिल जाए तो दोनों ही बातों के लिए आती है या फिर ऐसी चीज जो की unexpected थी लेकिन market की expectation से better आ जाती है तो इन levels को भी chase करने की reliance कोशिश कर सकता है तो आपको basically यहाँ पर cautious रहना है दोस्तों आपको especially इसकी option selling में cautious रहना है especially अगले एक दो दिन एक दो दिन इसको provide करें थोड़ा सा देखें monitor करें कैसा रहता है जब यह AGM का माजरा खतम हो जाता है तब ही इसमें कोई भी position बनाएं क्योंकि इसमें उपर की side की position भी खतर ना को सकती है और नीचे की side की position खतर ना को सकती है तो दोस्तों यह थी reliance से related update जिसकी वजह से कल अगर अगर reliance में कोई भी अफरा तफरी मचती है तो market में भी आपको अफरा तफरी देखने को मिल सकती है क्योंकि reliance एक heavy weight है इसका काफी weightage है nifty 50 में और अगर reliance जैसे stocks 4-4-5-5 percent का movement दिखाएंगे अगर दिखाते हैं तो तो आपको market में भी उसका असर देखने को मिलेगा और उसके लावा monthly expiry तो है ही यह आपको पता ही होगा I hope दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्काइब कर लेना Thanks for watching guys I'll see you next time